दोस्तों ये है Realme का narzo 50i। मैं कर रहा हूँ वॉइस ओवर। मैंने इसका अनबॉक्सिंग पहले ही किया था और फ़ोन को हमने यूज़ भी करा है एक महीने तक। उसके बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो आपको बता पाऊँगा ये फ़ोन आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। पचहत्तर सौ रुपये का ये फ़ोन आता है। बॉक्स कुछ इस तरीके का है, पीछे आप देख सकते हो इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और लार्जर डिस्प्ले, ये सब चीज़ें हाईलाइट है। Realme C11 भी पचहत्तर सौ रुपये का आता है, तो उसके साथ भी कंपैरिजन करके डाला हुआ है एक वीडियो। बॉक्स के अंदर देख सकते हो फ़ोन के अलावा एक चार्जर देखने को मिलता है जो कि नॉर्मल ही है। जो इसका डाटा केबल है दोस्तों उसकी बात करें, यहाँ पे देख सकते हो एडेप्टर तो नॉर्मल है जैसे होते हैं। डाटा केबल दोस्तों इसका टाइप सी होना चाहिए, अब सभी फ़ोनों के पाँच सात हज़ार में भी होने चाहिए क्योंकि बहुत सारी कंपनियाँ दे रही हैं, खास करके एम आई। तो इसका जो डाटा केबल है इस तरीके का नॉर्मल पुराने वाला है जो कि टूट जाता है। फ़ोन दोस्तों काफ़ी पसंद आया मेरे को डिज़ाइन के मामले में। डिज़ाइन और लुक आप देख सकते हो इसका कितना स्टडी है। और पीछे की तरफ से जो ये मिंट ग्रीन वाला फ्लेवर है वो काफ़ी अच्छा लगता है। कैमरे को जो है दे रखा है इन्होंने, चार कैमरे ऐसे लग रहा है, लेकिन है इसके अंदर एक ही आठ मेगापिक्सल का कैमरा। सारी चीज़ें बताऊंगा मैं आगे। नीचे देख सकते हो ईयरफोन जैक है, चार्जिंग जैक है और डिस्प्ले कुछ इस तरीके की है साढ़े छः इंच की। इसकी जो सिम ट्रे है उसके अंदर आप दो सिम और एक मेमोरी कार्ड यूज कर सकते हो। अब ये Realme का narzo 50i, इसको हमने 10-15 दिन तक यूज़ करा और आपको बता पाऊँगा दोस्तों इसका प्रोसेसर गेमिंग के लिए बिल्कुल भी नहीं है। वाईफाई इसके अंदर जो है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का बैंड वाला ही सपोर्ट करता है, जो कि Realme C11 में भी सेम यही चीज़ है। मतलब कि अगर आपका वाईफाई है फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला तो वो इसके अंदर सपोर्ट नहीं करेगा। और बाकी इसके अंदर ये सारे ऐप्स हैं, ये तो आते ही हैं क्योंकि कंपनियों को पैसा कमाना है, ये बिल्कुल जायज़ है। ऐप्स वो दे सकते हैं, रिकमेंड कर सकते हैं, बस वो वाले ऐप नहीं जो इंडिया में बैन है। तो इस चीज़ का ख्याल रखें Realme तो सही है।
नॉर्मल यूज़ पे दोस्तों बैटरी इसका पूरे दिन चलता है, हैवी यूज करोगे तो आधा दिन भी नहीं चलता इसका बैटरी, ऐसा है।
बाकी मैं आपको आगे बताऊं, इस फ़ोन के अंदर दोस्तों हमने इंटरनेट वगैरह यूज़ करके देखा, स्पीड बाकी फ़ोनों में जितनी आती है उससे थोड़ी कम आती है इसके अंदर, पता नहीं क्यों इंटरनेट की। सेम वाईफाई नेटवर्क पर और फ़ोन कनेक्ट रहते हैं उनमें अच्छा खासा नेट चलता है टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ वाले पे ही, लेकिन इसमें नहीं चलता। और बाकी इसके अबाउट फ़ोन में अगर आप जाओगे तो देखोगे कि नार्जो को हाईलाइट कर रखा है। हो सकता है बाद में Realme और नार्जो अलग हो जाए, जैसे कि हमेशा ये लोग करते हैं। वीवो का आईकू निकल के आया और वन प्लस वगैरह सब एक ही पेरेंट कंपनियां हैं, लेकिन अलग-अलग ये करते रहते हैं। तो Realme से नार्जो हो सकता है अलग हो जाए बाद में, तो इसलिए नार्जो को ज़्यादा हाईलाइट करते हैं लोग। कैमरा का मैं आगे अभी सैंपल दिखा दूंगा आपको। कैमरा नॉर्मल है, नॉर्मल जो जो सेटिंग्स होती हैं एक कैमरे ऐप के अंदर वो सारी चीज़ें हैं इसके अंदर। और आप अच्छी खासी अगर लाइट की कंडीशन है तो आप फ़ोटोज़ भी अच्छी खासी क्लिक कर लोगे, इससे कोई दिक्कत नहीं है। फ़ोटोज़ कैमरा के डिपार्टमेंट में कोई दिक्कत नहीं लगा मेरे को। इसका जो स्पीकर है वो पीछे की साइड है और अभी आप स्क्रीन पर जो देख रहे हो ये इसके कैमरा सैंपल्स हैं। तो ये कैमरा सैंपल हैं दोनों अलग-अलग, इसी देख सकते हो ये सनलाइट का है और ये घर के अंदर का है लो लाइट में।
तो अच्छी खासी फ़ोटो ये ले पाता है। आप इससे ध्यान लगा सकते हो कैसा है ये फ़ोन। बाकी स्पीकर पीछे है जो कि आवाज़ काफ़ी अच्छा खासा करता है। और कुछ जानना है इसके बारे में तो कमेंट कर दो। इसका जो है मैंने कंपैरिजन भी करा हुआ है सी इलेवन के साथ, तो वो वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी देख सकते हो। वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले किसी काम की वीडियो में, टेक की वीडियो में।